Hello everyone, welcome in agriwdspark. So start करते हैं हमारे आज के सेशन को, जिसमें आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव हैं Agriculture के वो रहने वाले हैं। साथ ही साथ हमारे जो डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक्स हैं, चाहे वो आपका Instagram, Telegram एंड YouTube वगैरह है, सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए गए हैं। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है उनके साथ तो फटाफट से ज्वाइन हो जाओ, जहाँ पे daily update, quizzes, PDFs, each and everything आपको प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, सो अगर आपने ज्वाइन नहीं करा है तो जल्दी से ज्वाइन हो जाओ। ऑलराइट, सो स्टार्ट करते हैं हम हमारे आज के सेशन को with our first question. So the first question is that the bajra is known as. So bajra को किस किस नाम से जानते हैं? याद रखना, पियर मिलेट सबको पता है, बाजरा को क्या बोलते हैं, पियर मिलेट बोलते हैं। साथ ही साथ candle millet and spiked millet के नाम से भी बाजरा को जाना जाता है। बाजरा को किन किन नामों से जानते हैं? Pearl millet, spiked millet and your candle millet. याद रखना, जो ग्लोबल फर्टिलाइजर डे है कब सेलिब्रेट किया गया था? 13 फैब 2021 को। 13 फरवरी 2021 में क्या बनाया गया था आपका ग्लोबल फर्टिलाइजर डे को बनाया गया था। जो सबसे पहले फर्स्ट बीटी कॉटन डेवलप करी गई थी वो कब की थी? 1987 में। ठीक है, जो बीटी कॉटन सबसे पहले आपकी डेवलप हुई थी वो 1987 में हुई थी। ग्लोबल फर्टिलाइजर डे 13 फरवरी 2021 में आया था। एंड जो बीटी कॉटन को फर्स्ट रिलीज किया गया था कमर्शियल कल्टिवेशन के लिए वर्ल्ड के अंदर, ठीक है, बीटी कॉटन आई तो 1987 में थी, लेकिन सबसे पहले उसको कमर्शियल कल्टीवेट करने के लिए 1996 में उसको जो है रिलीज किया गया था। ठीक है, बीटी कॉटन जो है as released as for the commercial cultivation के लिए वर्ल्ड में 1996 में उसको किया गया था। लेकिन अगर हम देखें जो बीटी कॉटन है वो आपका इंडिया में कब जो है रिलीज्ड हुआ? In India the BT cotton released for commercial cultivation. India में कमर्शियल कल्टीवेशन करने के लिए कब रिलीज करी गई? दैट इज ईयर 2002 में। ठीक है, 1980 मतलब 87 में तो वो आपकी जो है बीटी कॉटन आई थी, डेवलप की गई थी। उसके बाद 1996 में उसको क्या किया गया, वर्ल्ड के लिए कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए दिया गया। ठीक है, 1987 में वो आपकी रिलीज हुई, 1996 में आपकी कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए वर्ल्ड में आई एंड 2002 में आपका क्या हो गया है, बेसिकली उसको रिलीज कर दिया गया इंडिया में कमर्शियल को कल्टीवेट करने के लिए। वहीं हम देखें जो tap water and clean water supply का टारगेट है, tap water and clean water supply का जो टारगेट है, यानी हर घर में क्या देना है आपको, क्लीन वाटर देना है एंड नल देना है। ठीक है, नल होगा और साफ पानी उसमें से आएगा, तो जो पूरे मतलब उन्होंने बोला है कि जो आपकी एंटायर यानी एवरी हाउस के अंदर ये फैसिलिटी होनी ही होनी चाहिए। तो इसका टारगेट उन्होंने कब कितना रखा है गवर्नमेंट ने, दैट इज 2024 तक वो क्या रखेंगे, हर घर में tap water and clean water supply जो है प्रोवाइड कराई जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें, इंडिया का एम कब तक का है कि जो हमारी कंट्री है उसको टीबी फ्री कर देंगे, तो याद रखना 2025 तक इंडिया ने क्या बोला है कि वो इंडिया को क्या बना देंगे, टीबी फ्री कंट्री जो है बना देंगे, ट्यूबरक्लोसिस फ्री बेसिकली। नेक्स्ट अगर हम देखें pollination by slugs and snails, ठीक है, वहीं हम देखें डिफरेंट डिफरेंट पॉलिनेशन होते हैं आपके, लाइक आपका बर्ड्स का ऑर्निथोफिली, इंसेक्ट्स का एंटोमोफिली, राइट, एंड हम देखें एनिमल्स का जूफिली, बीटल्स का कैंथ्रोफिली। अगर हम देखें वहीं पे स्लग्स एंड स्नेल्स के थ्रू जो पॉलिनेशन होता है, पॉलिनेशन का मतलब पोलन्स जो हैं एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर्स में जब जाएँगे सो वो आपका पॉलिनेशन होगा, ठीक है, यहाँ से पॉलन्स जा रहे हैं। सो बेसिकली जो स्लग्स एंड स्नेल्स हैं जब ये पॉलन्स लेके जाते हैं उसे क्या बोलते हैं, दैट इज मेलेकोफिली, ठीक है, मेलेकोफिली के नाम से उन्हें बोला जाता है। नेक्स्ट अगर हम देखें the capacity of a solid to continue to function without change throughout the disturbance, ठीक है, यानी वो कैपेसिटीज किसकी, सॉलिड की, जो बेसिकली क्या करती है, that is your the capacity of a solid to continue to function without change, जो हमेशा अपना फंक्शन करती रहे बिना किसी चेंज के या किसी डिस्टर्बेंस के, तो वो क्या होगा, सॉइल रेजिस्टेंस, ठीक है। सॉइल के रेजिस्टेंस क्या है, ऐसी कैपेसिटी है जनरली वो क्या करती है, विदाउट चेंज या विदाउट डिस्टर्बेंस जो है वो वर्क करती रहती है। नेक्स्ट है the development of small cuts in the cauliflower. आपने देखा होगा जो कॉलीफ्लावर है उसके जो कट्स होते हैं वो जब स्मॉल हो जाते हैं तो वो मतलब कौन सा डिसऑर्डर हो गया है उसके अंदर, दैट इज योर बटनिंग, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, बटनिंग बोलते हैं, ठीक है। So the development of your small cuts in cauliflower is called buttoning. वहीं हम देखें जो पपाया क्रॉप है, okay, papaya crop is having the richest source of, सबसे ज़्यादा किस क्या होता है पपाया के अंदर अगर हम देखेंगे तो आयरन देखने को मिलता है, ठीक है, पपाया के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है, आयरन। जो बार्ले है, बार्ले के इन्फ्लोरेसेंस को किस नाम से जानते हैं, स्पाइक, ठीक है, the inflorescence of barley is known as your spike. Okay, next हम देखें the characters of Flair Saver transgender tomato, जो फ्लेयर सेवर टमाटो है आपका, ठीक है, इसके अंदर क्या कैरेक्टर है याद रखना, जो आपके फ्लेयर सेवर वैरायटी है ये बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू जो डेवलप की गई है, इसमें जीन ट्रांसफर करके इसको डेवलप किया गया है। तो ये जो वैरायटी है क्यों डेवलप करी गई बेसिकली, क्योंकि आपने देखा होगा जो आपका टोमेटो होता है, ठीक है, तो जब वो, अ, जो फार्मर था वो क्या करता था बेसिकली, अगर वो अपने टोमेटो को लेके जा रहा होता है, यानी कभी उसको लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट में अपने जो वेजिटेबल है उसको मार्केटिंग के पर्पज से लेके जाना होता था, तो वो क्या होता था, ये टमाटो बहुत जल्दी जो है बेसिकली ख़राब हो जाते थे, राइट। ख़राब इन सेंस, अब आपने देखा होगा सॉफ्ट हो जाना है टमाटो का, वो एक क्या होगा, उनको लॉस हो जाता था मार्केटिंग में, राइट। सो बेसिकली क्या होगा, जब वो टमाटो लेके जाते हैं, ठीक है, टमाटर वो लेके जा रहे हैं अब वहाँ पे इतनी दूर मार्केट्स में उन्हें सेल करने के लिए, तो वो टमाटो ट्रांसपोर्टिंग के कारण ही, यानी ट्रांसपोर्टिंग में ही जो है अपनी जो क्वालिटी है उसको रिड्यूस कर देता था, ख़राब हो जाता था, उससे फार्मर को लॉस फेस करना पड़ता था। सो बेसिकली बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू क्या किया गया, उसके अंदर जीन ट्रांसफ़र किया गया। वो जीन की वजह से क्या होने लगा कि वो जो फ्लेयर सेवल टमाटो है इसके अंदर क्या कैरेक्टर आ गया, डिले इन राइपनिंग, ठीक है, वो पकना जो है उसने, जैसे वो अगर चार दिन में पक रहा था तो वो सात आठ दिन में जो है पकने लग गया, ठीक है। सो इससे क्या हो गया बेसिकली जो आपकी, अ, राइपनिंग है, वो क्या हो गई, डिले हो गई, पकने की जो उसकी कैपेसिटी है वो डिले हो जाती है, थोड़े दिन एक्सटेंड हो जाती है। नेक्स्ट अगर हम देखें जो मॉलिबेडनम की अवेलेबिलिटी है increases with the increases of the molybdenum availability is increases with the increases of, ठीक है, सॉइल के अंदर अगर हमें मॉलिबेडनम की जो हम बोलेंगे कि इसकी अवेलेबिलिटी इंक्रीज हो रही है, कब, अगर जो सॉइल पीएच है वो इंक्रीज होगा, सॉइल पीएच के इंक्रीज होते होते भी मॉलिबेडनम की अवेलेबिलिटी भी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आई ए आर आई की फॉर्मेशन सबको पता होनी चाहिए, that is first of April 1905। ठीक है, आई ए आर आई कब बना था, 1 अप्रैल 1905 में। आई सी आर 16 जुलाई 1929 में बनाया गया। R B I that is your first April 1935। ठीक है, आई ए आर आई को 1 अप्रैल 1905, 16 जुलाई 1929, आर बी आई 1 अप्रैल 1935, नाफेड 2 अक्टूबर 1958, FCI 14 जनवरी 1965 के अंदर फॉर्म किया गया था। NABARD 12 जुलाई 1982, APEDA that is 13 फरवरी 1986, एफ जो एफ एस आई है that is fifth of August 2011। ठीक है, ये सारी जो आपको जो है एस्टैब्लिशमेंट जो है इनके पता होने चाहिए कि ये आपका कब जो है स्टैब्लिश्ड हुआ था। नेक्स्ट हम देखते हैं the cohesion and adhesion theory was given by. अब जो कोहेशन एंड एडहेशन थ्योरी थी ये किसने दी थी, that is your Dixon and Jolly. जो डिक्सन एंड जॉली है इन्होंने जो है आपकी 1984 में क्या दिया था, कोहेशन एंड एडहेशन थ्योरी को बताया था। Now which gene is responsible for BT cotton second generation, BT cotton की जो सेकंड जनरेशन के लिए कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल था, तो cry one A C and cry two A B, ये दो जीन थे। ठीक है, cry one A C and cry two A B, ठीक है, ये दोनों जीन्स किसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे, बीटी कॉटन के सेकंड जनरेशन के लिए। Now in India the first urea plant, सबसे पहले कहाँ पे सब पहला यूरिया प्लांट सेटअप किया गया था, याद रखना, वो आपका सिंदूरी, सिंदरी झारखंड। ठीक है, जो आपका झारखंड है, झारखंड के अंदर सबसे पहला आपका क्या सेटअप किया गया था, that is your first urea plant setup किया गया था। Now the zinc coated urea was first tested agronomically experiments in, जो जिंक कोटेड आपका यूरिया है उसको सबसे पहले कहाँ पर टेस्ट किया गया, जिंक कोटेड यूरिया को कहाँ टेस्ट किया गया था, I A R I New Delhi, जो कब आपका फॉर्म हुआ था, मैंने अभी previous lecture में बताया है, that is your first of April 905। ठीक है, सारे ही सारे आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, तो इन्हें याद रखना। नेक्स्ट है, अगर हम देखते हैं which gene is responsible for first generation of BT cotton. BT cotton के फर्स्ट जनरेशन के लिए जो आपका रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, which gene is responsible for first generation BT cotton, मैंने बताया सेकंड जनरेशन के लिए cry one A C and आपका क्राई टू ए बी, ये रिस्पॉन्सिबल है। वहीं फर्स्ट जनरेशन के लिए देखेंगे तो क्राई वन ए सी जो है आपका रिस्पॉन्सिबल है। नाउ जो बेसिक यूनिट है सिविलाइजेशन की वो क्या है, that is your family. Family क्या है बेसिकली आपकी जो आपका फर्स्ट जो आपके बोलोगे सिविलाइजेशन करने की जो स्टार्टिंग है सिविलाइजेशन की वो फैमिली से होती है।
तोरिया, तोरिया इसको हम किस नाम से जानते हैं? इंडियन रेप, ठीक है, तोरिया को किस नाम से जानते हैं? इंडियन रेप के नाम से जानते हैं। Now first obtain short term loan from that is a farmer obtain. So farmer सबसे पहले जो आपका शॉर्ट टर्म लोन ऑब्टेन करता है वो कहाँ से करता है? That is a central cooperative banks, ठीक है। उसको अगर शॉर्ट टर्म लोन चाहिए तो वो कहाँ से लेगा? सेंट्रल, जो सेंट्रली कोऑपरेटिव बैंक्स हैं उनके थ्रू वो क्या लेता है? शॉर्ट टर्म लोन्स को, लोन्स को लेता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। जो वाइल्ड टाइप का पोमग्रेनेट होता है उसको क्या बोलते हैं? दैट इज योर दारू, ठीक है। Wild type of pomegranate is known as daru. Next हम देखते हैं Imli Dana is the new pomegranate hybrid, ठीक है। अब जो इमली दाना है इसको जो न्यू पोमग्रेनेट है, पोमग्रेनेट का एक नया हाइब्रिड है, इसको जो डेवलप किया गया है वो किसको किसको क्रॉस करा के डेवलप किया गया है? That is your Ganesh and Nanna, ठीक है। इन दोनों को क्रॉस करा के क्या किया गया है? इसको डेवलप किया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं, मैंने बताया कि इंडिया के अंदर सबसे पहले जो यूरिया प्लांट था वो कहाँ? सिंदरी झारखंड में अब बनाया गया। जिंक कोटेड यूरिया को सबसे पहले टेस्ट I R I New Delhi में किया गया। याद रखना जो अर्थवॉर्म है, ठीक है, अर्थवॉर्म अगर पूछा जाएगा अर्थवॉर्म का फाइलम क्या है, यानी किस फाइलम से वो बिलोंग करता है, तो एनिलीडा, ठीक है। Earthworm belongs to the phylum Annelida. Next question हम देखते हैं जो मैकेनिकल एनालिसिस होता है सॉइल का, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, mechanical analysis of soil is estimated by your Stokes law, ठीक है। स्टॉक्स लॉ के थ्रू हम क्या करते हैं? सॉइल का मैकेनिकल एनालिसिस करते हैं। सल्फर इंस्टीट्यूट कहाँ पे लोकेटेड है? याद रखना वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी में आपका सल्फर इंस्टीट्यूट लोकेटेड है 1906 में से। अगर हम देखें जो एल्कलाई सॉइल है, ठीक है, surface colour of alkali soil, alkali soil का सरफेस कलर कैसा होता है? ब्लैक होता है। Weight of furrow slice, furrow slice का वेट कितना है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, two point two five into ten raise to the power six K G per hectare, ठीक है, two point two five into ten raise to the power six K G per hectare is the your weight of your furrow slice. Now जो वर्मिक्यूलाइट है, वर्मिक्यूलाइट तो सबसे पहले कैसा है, तो याद रखना two ratio one and non expanding type. Vermiculite कैसा है, टू रेशियो वन है एंड नॉन एक्सपेंडिंग टाइप आपका मिनरल है। वहीं हम देखें मॉन्टमेरोलाइट, सो ये आपका भी टू रेशियो वन है। वर्मिक्यूलाइट याद रखना टू रेशियो वन लेकिन non expanding, montmorillonite two ratio one लेकिन एक्सपेंडिंग। वहीं हम देखें केलोनाइट, सो ये है वन रेशियो वन एंड ये नॉन एक्सपेंडिंग है, ठीक है। याद हो जाएँगे इजीली, आप डेली इनको पढ़ते रहेंगे तो आराम से याद हो जाएँगे। Vermiculite two ratio one non expanding, montmorillonite two ratio one expanding, kaolinite one ratio one and non expanding. Next हम देखते हैं जो प्रोटोकॉल रिलेटेड है ग्रीन हाउस को, ग्रीन हाउस गैसेस को जो रिडक्शन करना है, यानी हमें क्या करनी है, ग्रीन हाउस की जो गैसेज है उनका एमिशन कम करना है। तो इसके लिए याद रखना एक प्रोटोकॉल आया था कि हम इस प्रोटोकॉल के तहत जो है ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कम करेंगे। सो वो कौन सी प्रोटोकॉल थी, that is Kyoto protocol. Important है कि ग्रीन हाउस के लिए कौन सी प्रोटोकॉल आई थी, क्योटो प्रोटोकॉल। वहीं ओजोन के लिए पूछे तो वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं ओजोन के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आई थी। नेक्स्ट है, अब देखें the first handloom day was observed in, सबसे पहले हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? 7 अगस्त को मनाया जाता है। सबसे पहले कब मनाया गया था? दैट इज ईयर 2015। याद रखना, हैंडलूम का मतलब जो भी आप हाथ से जो चीज़ें बुन के बनाई जाती है ना, तो उनके लिए जो नहीं जो वीविंग करते हैं आपके वीवर्स होते हैं ना, कढ़ाई बुनाई वाले, तो उनके लिए जो एक डे ऑब्जर्व किया जाता है वो नेशनल हैंडलूम डे करते हैं। सबसे पहले इसको 2015 में मनाया गया था, कब? सेवेंथ ऑफ अगस्त में। नेक्स्ट हम देखते हैं vitamin P is present in, जो विटामिन पी है वो किसमें प्रेजेंट होता है? आपका चिली के अंदर जो है वो सबसे ज़्यादा प्रेजेंट रहता है। नाउ ड्रिप इरिगेशन में डिस्चार्ज रेट कितनी रखते हैं? सो एक वन रेशियो यानी 1 टू 8 लीटर पर हेक्टेयर आप बोल सकते हो, जो आपका पर आवर है। इसमें आप क्या करोगे, ड्रिप इरिगेशन का डिस्चार्ज रेट अगर आपसे पूछेगा तो 1 टू 8, ठीक है, 1 टू 8 लीटर पर आवर कहोगे। वहीं हम देखें ऑपरेटिंग प्रेशर कितना होता है, सो एक पॉइंट वन पॉइंट फाइव से टू पॉइंट फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आपका that is your operating pressure होगा, ठीक है। अगर हम पूछेंगे इसकी जो डिस्चार्ज रेट है तो वो तो 1 टू 8 रहेगी, लेकिन ऑपरेटिंग प्रेशर देखेंगे तो 1.5 से 2.5 रहता है। वहीं हम स्प्रिंकल का डिस्चार्ज देखेंगे तो वो मोर देन 1000 लीटर, अगर आपका स्प्रिंकल के थ्रू तो बहुत तेज आता है ना, तो वो मोर देन 1000 लीटर, और ऑपरेटिंग प्रेशर जो है 2.4 से five point, uh, four point five K G per hectare, K G per centimetre square रहता है। यूनिट्स याद कर लेना कि किसकी क्या होती है। बेसिकली स्प्रिंकल जैसे आप जो डिस्चार्ज देता है वो तो लीटर पर आवर में ही आएगा, वहीं अगर हम ऑपरेटिंग प्रेशर बोलेंगे तो के, किलोमीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर के अंदर उसका ऑपरेटिंग प्रेशर रहता है। स्प्रिंकल का 2.5 से 4.5 और उसका 1.5 से ड्रिप का 2.5 के बीच में रहता है। नेक्स्ट है the carrot roots which are the richest source of sucrose then that is 10 times more than glucose and fructose. ठीक है, जो आपका देखेंगे आप कैरेट है, कैरेट्स की रूट में सबसे ज़्यादा क्या देखा जाता है, सुक्रोज देखा जाता है। ठीक है, 10 times more than glucose and fructose, fructose से 10 गुना या, अम, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से 10 गुना ज़्यादा उसमें रूट्स में उसका सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि कैरेट की रूट में सबसे ज़्यादा क्या प्रेजेंट होगा, तो याद रखना that is your sucrose. Next अगर हम देखते हैं flavouring agent in strawberry, strawberry के अंदर जो फ्लेवरिंग एजेंट है, जो फ्लेवर देता है वो कौन है, इथाइल ब्यूटिलेट। ठीक है, इथाइल ब्यूटिलेट क्या देता है आपको, फ्लेवरिंग एजेंट है आपका, फ्लेवर देता है स्ट्रॉबेरी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the international federation of organic agriculture movement. ठीक है, international federation of organic agriculture movement, इसका फॉर्मेशन 1972 में हुआ था एंड इसके लिए हेडक्वार्टर कहाँ है, बोन जर्मनी। ठीक है, international federation of organic organic agriculture movement का हेडक्वार्टर आपका बॉन जर्मनी में है, 1972 में इसको फॉर्म किया गया था। जो सोयाबीन है उसके इन्फ्लोरेसेंस को किस नाम से जानते हैं, तो रेजिन। ठीक है, रेजिन के नाम से उसके इन्फ्लोरेसेंस को कहा जाता है। Next question is that the bud necrosis in watermelon. Watermelon में क्या होता है, अब आपका बर्ड नेक्रोसिस होता है। ठीक है, सो वो आपका किस कौन रिस्पॉन्सिबल होता है वाटरमेलन के अंदर नेक्रोसिस कराने में। आपने देखा होगा ground nut, so ground nut में जो नेक्रोसिस होता है उसको थ्रिप्स कराता है, लेकिन वाटरमेलन के अंदर जो नेक्रोसिस होगा उसे एफिड कराएगा। ओके, वहीं हम देखें जो एंगल है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के अंदर वो कितना है, दैट इज योर 104.5 degree Celsius. Celsius नहीं, sorry, that is your 104.5 degree. मतलब ये आपका जो आपका हाइड्रोजन है, ठीक है, एच टू ओ है जो आपका, इसके अंदर जो हाइड्रोजन, अ, बॉन्डिंग बनी रहती है वाटर के अंदर, उसमें जो एंगल होता है वो कितना होता है, 104.5 डिग्री। नेक्स्ट हम देखिए जो newly started extremely funded research products है वो आईसीआर के थ्रू सबसे ज़्यादा मतलब न्यूली रिसर्च फंडेड है, जिसमें आप रिसर्च, मतलब जो आपका आईसीआर है वो फंड प्रोवाइड कराता है। तो ऐसा कौन सा अभी जो प्रोजेक्ट है सबसे जो रिसेंटली मतलब आपका अभी खोला गया है, तो वो है नेशनल Agriculture इनोवेटिव प्रोजेक्ट। ठीक है, सो ये आपका क्या है, एक जो प्रोजेक्ट है न्यूली प्रोजेक्ट है, इसको फॉर्म किया गया है। ऑलराइट, सो ये थे आपके आज के क्वेश्चंस। आई होप जो सेशन है वो अच्छा लगा होगा। रिमेनिंग क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट सीरीज में आपका कवर अप करेंगे। So I hope this is all about your today session. Like करो, फॉलो करो, शेयर करो, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ, मैक्सिमम टू मैक्सिमम चैनल को, एंड साथ ही साथ डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू कनेक्ट हो जाओ, Instagram, Telegram, YouTube. Okay, so each and every जितने भी हमारे, अ, जो ये आपकी जो, अ, प्लेटफॉर्म्स हैं, अगर आपने कनेक्ट नहीं किया है इनसे तो जल्दी से जल्दी इनको कनेक्ट करो, ज्वाइन करो। ओके, सो ये था हमारा आज का session. This is all about your today session. So thank you everyone for watching this video and this is your agriwdspark.